14 मार्च से हिमाचल प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र शुरू होने वाला है। हिमाचल की सुक्खू सरकार का ये पहला बजट सत्र है। विपक्ष बजट सत्र में काफी आक्रामक होगा और सरकार को घेरने का प्रयास करेगा। वहीं विधानसभा के बजट सत्र को लेकर विधानसभा सचिवालय ने पूरी तैयारी कर ली है, जिसे लेकर विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने पत्रकार वार्ता कर जानकारी साझा की। हिमाचल प्रदेश विधानसभा बजट सत्र से पहले सियासी माहौल गरमाने लगा है। बजट सत्र शुरू होने से पहले ही पूर्व विधानसभा अध्यक्ष विपिन सिंह परमार ने वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया की भूमिका को लेकर सवाल उठाए हैं। वहीं विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने भी इस पर पलटवार करते हुए उन्हें नसीहत दे डाली।
मैं विपिन परमार जी को सलाह दूंगा कि वो अध्यक्ष रहे हैं 2 वर्षों तक और एज ए अध्यक्ष उनका कंडक्ट कैसा रहा है ये प्रेस से छुपा हुआ नहीं है और बहुत सारे मान्य सदस्यों से छुपा नहीं है। वो हमारे विधानसभा के रिकॉर्ड में भी सारी चीज़ें विद्यमान हैं। और जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, अब मैं विधानसभा के परिसर के अंदर हूँ। स्पीकर के पास 3 तरह की अथॉरिटी है जो उनको जानकारी नहीं है। एक तो जब विधानसभा चलती है अंदर तो संविधान के जो अनुच्छेद हैं और जो हमारी नियम और जो प्रक्रिया, जो रूल्स एंड जो हाउस जो कंडक्ट करने का जो अंदर कन्वेंशंस हैं, प्रेसिडेंट्स हैं, डायरेक्शंस हैं, उसके मुताबिक वो होता है। जो अंदर की बात है वो डिफरेंट है। उसमें मैं एज ए स्पीकर जो है, जब मेरा रोल होगा तो मुझे संविधान के अनुच्छेदों के मुताबिक, हमारी जो रूल ऑफ बिजनेस है उसके मुताबिक, डायरेक्शन ऑफ स्पीकर है उसके मुताबिक, हमारी जो नियम है उनके मुताबिक मुझे काम करना पड़ता है। और वो as a speaker legislative role है मेरा। जब मैं अपने चैम्बर में बैठता हूँ, काउंसिल चैम्बर में, there I execute my administrative powers. क्यों I have administrative powers also with me. I control the secretariat of the Vidhan Sabha, जिसकी एस्टेब्लिशमेंट है उसको कंट्रोल करता हूँ। फाइलों के ऊपर बहुत सारे निर्णय लिए जाते हैं। शायद ये जानकारी जो है परमार साहब को नहीं है। तो ये, और जब मैं यहाँ से बाहर निकल जाता हूँ तो मैं राजनीतिक प्राणी हूँ, और वो भी राजनीतिक प्राणी है, और बाहर जाकर जो है मैं किसी न किसी दल का हूँ और किसी न किसी दल के बारे में प्रेस के लोग आप अभी मुझे पूछेंगे कि आप वर्तमान सरकार को कितने नंबर देना चाहोगे, उसकी परफॉर्मेंस के बारे में क्या बोलना चाहोगे, तो मैं अपना ताला थोड़ी बंद, मुंह थोड़ी बंद कर दूंगा। I am a first MLA, thereafter speaker. So as a MLA I have prerogative to say something as a speaker also, और वो मैं बाहर बोल रहा हूँ, जाके उठा रहा हूँ, जिससे सदन की मर्यादाओं को का हनन हो रहा है। ये विपिन परमार जी को समझ लेना चाहिए। और वो जो वक्तव्य दे रहे हैं वो स्पीकर नहीं है, he is just a honourable member of this house at par with the rest of the members. Even if the chief minister comes to the house, he is a member of the house. He being a leader of the house gets the priority on the various issues. And the opposition leader being a leader of the opposition gets a priority on certain issues. That doesn't mean that they will dictate the chair, they will dictate the house. So what I am trying to say is, Mr. Parmar must learn the etiquettes also. Whenever he is to state anything against the office of speaker, he should be very particular in his language. And I am cautioning him through this press conference. I have a prerogative with me. I have a, you see, I enjoy a lot of powers. So I don't want to go, take a recourse to that, because he happens to be our colleague. And being a former speaker, I am excusing him for this time. But certainly if he will not correct and mend his behavior, certainly we are likely to take action as a speaker, whatever it will be provided in the rules and under the law.